क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे आप लोग का बहुत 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 स्वागत करता हूं। आज हम लोग देखेंगे dailycurrentaffairs fifth of January का हिंदी English दोनों ही भाषाओं में। ठीक, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, या फिर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं nine six five zero three four seven two seven two पर, व्हाट्सएप पे या फिर टेलीग्राम पे, which ever you want to. जो हमारे आज के दस मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics हैं पाँच जनवरी के, जो कि prelims और मेंस में आ सकते हैं, UPSC, UPPSC, BPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में, वो है ये वाले। अब इसमें देखिए जो Current Affair है, ठीक, वो उसका कंटेक्स्ट बताया जाएगा, फैक्ट सारे बताए जाएंगे, बैकग्राउंड जनरल स्टडी से जोड़ के सारी चीज़ें, ताकि आपका prelims में या मेंस में दोनों जगह ये Current Affair सिर्फ एकमात्र यहाँ पे अगर आपने पढ़ लिया तो कहीं से भी आपको और देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पहला टॉपिक है हमारा LIGNITE MINING से। दूसरा, दो ये नई प्रजाति के पेड़ ढूंढे गए हैं, काफ़ी कठिन से नाम है, FIMBRISTYLIS SUNILII, तो ये सुनील एक हैं उनके नाम पर रखा गया। दूसरा प्रभु, प्रभु नाम से है तो उनके नाम से NEANOTIS PRABHUI, ठीक। और SINGLE BOARD COMPUTER, ये क्या चीज़ है, कहाँ यूज़ हो रहा है देखेंगे। परमाणु, परमाणु हथियार पर, NUCLEAR WEAPONS पे जो है कुछ news आई है जो कि इंपॉर्टेंट है। Small वैल्यू डिजिटल पेमेंट, मतलब डिजिटल पेमेंट किए जाएंगे ऑफलाइन मोड में, मतलब कि इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है। बढ़िया है, देखेंगे कहाँ पे क्या यूज़ इसका आने वाला है। कल्पना चावला अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ बनाया गया है, सारी चीज़ें देखेंगे जान पूरा जो है विस्तार से। गिट हब अभी ये news में था, आ, क्या है ये और क्यों news में था, सारी चीज़ें। सूडान में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ चुकी हैं, पहले भी हम लोगों ने कवर किया था इसको news में, फिर से और बड़ी दिक्कत आई है, क्या है वो भी देखेंगे विस्तार से। और इंस्टीट्यूट ऑफ मैथमेटिकल साइंसेस, ठीक, और आखिरी में पेंगोंग सो लेक, चाइना यहाँ पे ब्रिज बना रहा है। तो चलिए बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। जनरल स्टडीज पेपर थ्री इकोनॉमी संबंधित पहला जो हमारा आज का टॉपिक है वो है LIGNITE MINING से, ठीक। संदर्भ समझ लेते हैं, कॉन्टेक्स्ट समझ लेते हैं। कॉन्ग ये जो राजस्थान में गवर्नमेंट है उसने नई माइनिंग खनन करने के लिए लिग्नाइट, लिग्नाइट एक तरह का कोल होता है। देखिए कोल में जो है सबसे अच्छा कोल जो होता है जिसमें कि कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा होती है, मतलब उसमें कम जो है कार्बन का उत्सर्जन होता है, एमिशन होता है और हीट ज़्यादा निकलती है, तो वो होती है आपकी एंथ्रासाइट में। india में कश्मीर में पाया जाता है। india में सबसे ज़्यादा है ब्यूटी न्यूमस, ये बीच का है, ठीक ठाक इसमें जो है हीट भी होती है और कार्बन उत्सर्जन भी ठीक होता है, मिडिल में है ये, ठीक। उसके सबसे ख़राब जो है वो है लिग्नाइट वाला या फिर पीट बॉक्स से बनता है ये दलदली क्षेत्र उन सब में। तो लिग्नाइट से संबंधित यहाँ पे खनन जो है आपका माइनिंग जो है राजस्थान के बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में गुढ़ा वेस्ट जो है एक जगह है, वहाँ पे ये अभी इन्होंने नया जो है चालू किया है।
और साथ ही साथ जब ये कोयला निकलेगा लिग्नाइट टाइप का, तो उसके साथ ही साथ जो है थर्मल पावर प्लांट भी बनाया जा रहा है पास में ही, ताकि ये इलेक्ट्रिसिटी पैदा करके राजस्थान को दे सके। और यहाँ पावर प्लांट जो है 125 से 135 मेगावाट का बनाया जाना है, जो कि प्रपोज था भाई साहब 2005 से, अब इसको जो है मंजूरी मिली है। सेंट्रल गवर्नमेंट की ही जो है न्यू वैली लिग्नाइट कॉरपोरेशन जो है ये ऑलरेडी वहाँ पर जनरेट कर रही है इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट के जरिए गुड़ा ईस्ट में, ठीक, जो कि बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में ही है। प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पे कर, काम कर रहा है बरसिंगसार विलेज में, आपका बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में। सो बीकानेर में आपका पूछा सकता है कि आपका लिग्नाइट कहाँ पाया जाता है राजस्थान में, तो बीकानेर। तो ये तो आपको एक इनडायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, तो आप आंसर इसे कर लेंगे। लिग्नाइट को ब्राउन कोल भी बोलते हैं, भूरा कोयला भी बोलते हैं। सॉफ्ट होता है, ब्राउन रंग का होता है, कंबस्टिबल तो है ही है भाई, ज्वलन तो है ही, मतलब जलता तो है ही है। सेडिमेंट्री रॉक है, उसमें 25 से 35% का कार्बन कंटेंट होता है और ये लोवेस्ट रैंक ऑफ कोयला होता है, जिसमें लो हीट कंटेंट काफ़ी कम है, ठीक। और जो है इसमें फ्यूल ज़्यादातर ये एज ए फ्यूल यूज़ होता है आपका स्टीम इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन में, जहाँ से आपके स्टीम से इलेक्ट्रिक बनाई जा रही है वहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है इस कोयले को, ठीक। कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन इसमें ज़्यादा है और इसमें एनवायरमेंटल जो एडवोकेट्स हैं, पर्यावरण के जो अधिवक्ता हैं, वो ये कहते हैं कि लिग्नाइट जो है सबसे ज़्यादा हार्मफुल कोल होता है ह्यूमन हेल्थ के लिए। गॉट द पॉइंट? तो ये देखो यहाँ पे एक मशीन है, ये क्या कर रही है, कोयला तोड़ रही है, इतने बड़े बड़े इसके देखो दांत निकले हुए हैं, ठीक। तो चलिए ये हुआ। अगला जो हमारा important topic general studies paper three environment संबंधित, देखिए upsc हो चाहे यूपीपीएससी हो, दोनों में ही फॉरेस्ट सर्विसेज के भी जो है सेम prelims होता है, ठीक। तो इसलिए ये वाले इन्वायरमेंट वाला जो है पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, you can not ignore them. So अभी यहाँ पर क्या है, केरला में, ठीक, केरला में वेस्टर्न घाट्स की जो है रेंजेस है वहाँ तक केरला में, तो वहाँ पर जो है एस एन एम कॉलेज मलयंकरा और M S Swaminathan research foundation और पायनूर कॉलेज, इन्होंने दो नए प्लांट की पेड़ों की प्रजातियां जो है खोजी हैं। कहाँ पर? वेस्टर्न घाट्स में, जो कि जैव विविधता से भरपूर है। ये रीजन है आपका थिरुवनंतपुरम, जो कि केरला की कैपिटल भी है, और वयनाड डिस्ट्रिक्ट में, ठीक। और इनको नाम दिए गए हैं FIMBRISTYLIS SUNILII और NEANOTIS, NEANOTIS PRABHUII, ठीक। फिर अगर पहले इसमें देखें फिम्ब्र, FIMBRISTYLIS SUNILII जो है, ये सब देखो ग्रासलैंड से पाए गए हैं। ग्रासलैंड एक ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें ज़्यादातर मैदान होता है, बीच में ए, एक आधा जो है बड़ा पेड़ आ जाएगा, बाकी सब कुछ ग्रासेस होते हैं, ठीक। और ये पोनमुडी हिल्स जो है वहाँ से फिम्ब्राइसिस स्टाइलिश सुनीली पाया गया, इतना ध्यान रखना। तिरुवनंतपुरम में है, पनमुडी हिल्स केरला में, वैसे भी याद कर सकते हो आप। एक टैक्सोनॉमिस्ट थे सी एन सुनील, उनके नाम पर रखा गया है इसका नाम, ठीक। और ये 20 से 60 सेंटीमीटर टॉल होता है, 1100 मीटर जो है ऊंचाई पे पाया जाता है। और इसको आई यू सी एन रेड लिस्ट में डेटा डेफिशिएंट की उसमें, अ, दे, मतलब, अ, पाया जाता है ये फिम, अ, फिम्ब्रिस, FIMBRISTYLIS SUNILII। वहीं अगर आप, अ, देखें यहाँ पर NEANOTIS PRABHUII जो है, ये इसकी फ़ोटो भी है यहाँ पर, तो ये एक तरीके का प्रोस्ट्रेट पेरिनियल हर्ब है, ठीक, प्रोस्ट्रेट पेरिनियल हर्ब है, अ, बारहमासी मतलब हमेशा रहता है, जड़ी बूटी है ये। और इसको के एम प्रभु कुमार जो थे सीनियर साइंटिस्ट हैं ये आपका, अ, ये C S I R national, uh, bio, uh, बो-, अ, बोटानिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट लखनऊ में, ठीक। ये इंस्टीट्यूशन की लोकेशन भी याद रखिएगा, पूछता है स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में, तो वहाँ पे इसको रिकॉग्निशन दिया गया। फ्लावरिंग प्लांट है, देखिए फ्लावर निकल रहा है, और, अ, जो है उन्होंने रिसर्च करी थी वेस्टर्न घाट्स में, तो ये लखनऊ के थे, अ, साइंटिस्ट, लेकिन ये प्लांट जो है वेस्टर्न घाट्स में दोनों ढूंढे गए, ये ध्यान रखना। कहाँ ढूंढा गया? वयनाड में चेम्बरा पीक है, ठीक, तो वहाँ पे ढूंढा गया है। और हाई एल्टीट्यूड ग्रासलैंड में पाया जाता है, 70 सेंटीमीटर तक इसकी लेंथ होती है और पेटल पेल पिंक, अ, कलर में होता है, जैसे कि आपको इसमें दिख रहा होगा, ठीक, ये वाला है। और अगला जो हमारा टॉपिक है वो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित SINGLE BOARD COMPUTER। अब ये देख लो, जैसे अपनी वो होती ना हार्ड डिस्क, वैसा ही है SINGLE BOARD COMPUTER का। सिंगल क्या है इसमें? सिंगल है जो ये एक ही चिप पर पूरा ये फैब्रिकेट किया गया है, इसलिए सिंगल बोर्ड पे चिप है, मतलब ये आपके माइक्रो प्रोसेसर और सारी चीज़ें एक ही फैब्रिकेटेड जो चिप है, मतलब चिप पर फैब्रिकेशन पूरा किया गया है, ठीक। अब ये, अ, कहाँ यूज़ हो रहा है? ये यूज़ होगा अभी आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो हमारा है अंतरिक्ष में, लोअर अर्थ ऑर्बिट में, वहाँ पे होगा, ठीक। वहाँ तक पहुँचाने के लिए नासा ने जो है आपका फैल्कन 9 रॉकेट जो है, जो कि स्पेस एक्स का है, इलॉन मस्क वाली कंपनी का, उसके थ्रू एक, अ, ड्रैगन 2 स्पेसक्राफ्ट भेजा, जिसमें कि ये SINGLE BOARD COMPUTERS ले जाए गए हैं और वहाँ के जो कंप्यूटर्स हैं, अ, उनमें जो है और अपडेशन लाएगा और तेज़ी से काम हो सकेगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे। तो SINGLE BOARD COMPUTER international space station भेजा गया, नासा ने भेजा, और ड्रैगन, अ, 9 स्पेसक्राफ्ट जो है, जो कि फैल्कन 9 रॉकेट के थ्रू गया था, वहाँ उसके थ्रू ये भेजा गया। अच्छा, इस सिंगल बोर्ड, अ, जो आपका ये कंप्यूटर है, इसमें, अ, इसका नाम क्या है? इसका नाम है एस्ट्रोपाई, ठीक, ये एस्ट्रोपाई नाम है। और सेटअप बॉक्स जितना होता है, जैसे मैंने अभी नीचे इसकी पिक्चर आपको दिखाई, और इसमें कोई कंप्यूटर नहीं छू-, अ, अगर SINGLE BOARD COMPUTER बोल रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि इसके साथ में मॉनिटर भी, मॉनिटर नहीं है, कंप्यूटर की स्क्रीन नहीं है इसमें, ठीक, यहीं लग जाएगा ऑलरेडी जो वहाँ पर उनके पास है उसी में ही। मिनी कंप्यूटर है, एट जी बी रैम है, high quality camera, Google coral machine, ये सारी चीज़ों में ये इसके अंतर्गत है, तो ये आपका जो है मदद करेगा। और इसकी जो पैकिंग है, ठीक, वो स्पेस रेडी एल्युमिनियम केस से बनाई गई है, ये ध्यान रखना। और रनिंग कोड्स इसमें जो आईएसएस के हार्डवेयर सुटेबल है, उसी के कोड्स पे ये आईएसएस में काम कर लेगा, ठीक। अच्छा, ये जो चिप बनाता कौन है? ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन है, रास्पबेरी पाई। रास्पबेरी पाई उन्होंने बनाया है। और किसके साथ में सहयोग, किसके सहयोग से? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के सहयोग के साथ में, ठीक। 2015 में भी ब्रिटिश जो आपके ESA यूरोपियन स्पेस एजेंसी के एस्ट्रोनॉट थे टिम पीक, उन्होंने पहले जो है दो एस्ट्रोपाई लेके गए थे अंडर प्रिंसिपिया मिशन के अंतर्गत, ठीक। एक मतलब रैंडम टॉपिक है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे लिया गया एस्ट्रोपाई नाम है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए, ठीक। अगला जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का वो है परमाणु हथियार। अभी आपको मालूम है पूरी दुनिया में पांच ऐसे देश हैं जो आ, मतलब आ, कथित तौर पे नहीं बल्कि वाकई में उन्होंने बोल रखा हाँ हम न्यूक्लियर पावर हैं, ठीक, जो कि आपके आ, इसमें नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के भी मेंबर हैं। कौन कौन? यूएसए, ध्यान से सुनिए, यूके, ठीक, फ्रांस, रशिया और चाइना। तो इन्होंने अभी न्यूक्लियर जो टेक्नोलॉजी है, न्यूक्लियर जो पावर है, न्यूक्लियर जो बॉम्ब है, इससे संबंधित अभी एक रिव्यू होना है, ठीक। रिव्यू यानी कि समीक्षा होनी है किस ट्रीटी के अंतर्गत? नॉन प्रोलिफरेशन न्यूक्लियर वेपन, मतलब कि जो न्यूक्लियर वेपन है उसका प्रसार ज़्यादा ना हो, तो इस ट्रीटी के अंतर्गत समीक्षा होने वाली है, ठीक है, इस साल के अंत में। तो समीक्षा होगी तो भाई क्या देखेंगे कि न्यूक्लियर पावर जो है, न्यूक्लियर बम बढ़ तो नहीं रहे, यही तो देखेंगे। तो उसी जो लेटर इस ऑफ द ईयर जो समीक्षा होने वाली है, उससे पहले जो ये पांच ग्लोबल न्यूक्लियर पावर है, इन्होंने एक ज्वाइंट स्टेटमेंट निकाला। देखो यहाँ पे सब एक साथ खड़े हो गए और उन्होंने कहा है कि देखिए ऐसा है कि हम ये बिलीव करते हैं स्ट्रांगली कि ऐसे वेपन्स का स्प्रेड नहीं होना चाहिए बल्कि इसको रोकना चाहिए, ठीक। इन्हीं सब लोगों ने बिल्कुल एक स्वर में ये बात बोली है, ठीक। तो ये सिंपल चीज़ है जो मतलब किस कंटेक्स्ट में ये वाली चीज़ हुई ये भी मैंने आपको बता दिया। और ये जो समीक्षा होनी थी, ये होनी तो चार जनवरी को थी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के अंतर्गत, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया। अच्छा, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का मेंबर india नहीं है, ध्यान रखना नहीं है, इसीलिए india जो है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का भी मेंबर नहीं है, ठीक। india मेंबर है एमटीसीआर का, इसका फुल फॉर्म देख लेना, वासेनार एग्रीमेंट का है, ऑस्ट्रेलियन ग्रुप का भी मेंबर है, लेकिन एनएसजी का मेंबर नहीं है, न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप का मेंबर नहीं है, क्योंकि वो एनपीटी का मेंबर नहीं है।
ठीक, तो ऐसे ध्यान रख, ऐसे याद रहेगा ना, तो ये चीज़ है। और अभी काफ़ी ज़्यादा जो है जद्दोजहद चल रही है रशिया और यूएसए के बीच में यूक्रेन को लेकर, ठीक, वैसे ही चाइना और यूएसए के बीच में चल रही है ताइवान को लेकर। तो ऐसे में ये स्टेटमेंट आना अच्छी बात है और समीक्षा भी होनी है। परमाणु हथियार का जो है प्रसार नहीं होना चाहिए, it is very detrimental to the human civilization. ठीक है, तो अगला टॉपिक हमारा है जनरल स्टडीज पेपर थ्री, इकोनॉमी संबंधित। देखिए small value digital payment in offline mode. RBI ने अभी कहा है कि कुछ हमने अभी पायलट एक्सपेरिमेंट किए थे कि बिना इंटरनेट के, बिना इंटरनेट के हम ट्रांजैक्शन कर सकें, पैसे का लेन देन कर सकें, छोटा स्मॉल वैल्यू डिजिटल पेमेंट जो है इन ऑफलाइन मोड पेमेंट कर सकें ग्रामीण और जो है अर्ध सर, जो आपकी अर्बन एरियाज है, शहरी क्षेत्र है वहां पर, semi urban and rural areas में डिजिटल पेमेंट हो, छोटे हो और जो है इंटरनेट की जरूरत ना पड़े। तो ये अच्छी बात है, जहाँ पे अभी इंटरनेट नहीं पहुँच पाया है वहाँ पे भी ये पेमेंट हो सकते हैं। अच्छा, बिना इंटरनेट के हो रहे हैं तो इसमें जो अलर्ट आएगा कि भैया पैसे कट गए या कटने मतलब किसको दिए, तो ये अलर्ट देर से आएगा, ठीक। और आपका जो है फेस टू फेस होना चाहिए, मतलब पास में होना चाहिए, कार्ड, वॉलेट और मोबाइल डिवाइसेस के थ्रू जो है आप पेमेंट कर सकते हो। इंटरनेट या फिर टेलीकॉम की कनेक्टिविटी नहीं चाहिए। जैसे कार्ड होता ना यार, तुम डेबिट कार्ड लगाते हो तो उसके लिए इंटरनेट की जरूरत थोड़ी ना है, वैसा ही है, लेकिन छोटे होंगे, ठीक। मतलब इसमें पर ट्रांजैक्शन की जो लिमिट है वो दो सौ रुपये है, ठीक, ये लिमिट पूछ सकता है। और जो कुल लिमिट है वो दो दो सौ करके आप दस ट्रांजैक्शन कर सकते हो, कुल कितने, दो हज़ार रुपये के। उसके बाद अगर आपको ट्रांजैक्शन करना है, ठीक, दो सौ रुपये तक का मैक्सिमम एक एट ए टाइम, तो आपको पहले ये दो हज़ार रुपये डालने पड़ेंगे, फिर कर सकते हो आप, ठीक। तो ये इसलिए भी ठीक है भाई, अगर देर से ऑफलाइन अलर्ट देर से आ रहे हैं तो ऐसा ना हो कि सारा पैसा ही कोई निकाल ले किसी का, तो जब तक दो हज़ार रुपये का ही मैक्सिमम मेरे ख्याल से लॉस है एक बार में यहाँ पे अगर हैक वैक होता तो हो सकता है। और अच्छा है, एक ये लिमिटेशन लगाना ज़रूरी था, नहीं तो फ्रॉड के चांसेस रहते हैं, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है general studies paper three science and technology संबंधित। देखिए अभी चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है आपकी, उस वहां पर हमारे जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने इनॉग्रेट किया Kalpana Chawla centre for research in space science and technology. Kalpana Chawla अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ पे किया गया है, that is more important, in Chandigarh at Chandigarh university. तीन जनवरी को रक्षा मंत्री ने इसको इनॉग्रेट किया था, ना कि प्रधानमंत्री ने। थोड़ा सा इसको ये ध्यान रखिएगा, स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में अक्सर ऐसे जो है फैक्ट, फैक्चुअल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक। इसका देखिए ऑब्जेक्टिव वही है कि भाई स्पेस साइंस में स्टूडेंट्स को अच्छी प्रशिक्षण और ट्रेनिंग मिल सके, सैटेलाइट कैसे डेवलप करना है, फ्यूचर चैलेंजेस स्पेस के एरिया में क्या हो सकते हैं, उनके लिए हम पहले ही यहाँ पर कर, कर सकें। कल्पना चावला जी, नासा ने इनको भेजा था और इंडियन ओरिजिन ये अमेरिकन थी, इनको नासा ने भेजा था और लेकिन इनकी जो है डेथ हो गई थी, ढंग से लैंडिंग हो नहीं पाई थी वापस, ठीक। तो दुखद है, लेकिन फिर भी वीमेन एम्पावरमेंट के लिए बड़ी बात है। अच्छे अच्छे लोग के जो है नहीं जा पाते हैं, हमारी महिलाएं जो है बहुत आगे जा रही हैं, स्पेस तक घूम के आ रही हैं, ठीक। सुनीता विलियम्स भी ऐसे नाम है, मैंने पीछे अभी आप लोग से साझा भी किया था। एक और महिला है जो अभी लेटेस्ट गई हैं, उनका क्या नाम है कोई कमेंट करके बता सकता है क्या? अच्छा, यहाँ पर जो ये एक जो आपका ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन भी बनाया जाएगा चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में, जो कि क्यू सैट, ये एक तरीके का सैटेलाइट है, नैनो सैटेलाइट है आपका चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का। तो उसको ग्राउंड पे कंट्रोल करने के लिए इसी कल्पना चावला जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो कि चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत है, तो यहाँ से ये मॉनिटर किया जाएगा इस सैटेलाइट को, क्यू सैट को, जो कि नैनो लेवल की सैटेलाइट है, एक किलो का। अच्छा बताइए क्या भार होता है नैनो सैटेलाइट का वहाँ तक का, ठीक। और ये जो सैटेलाइट है ये किस में हेल्प करती है हमें, जियो स्पेशियल सेंटर और मतलब अदर प्रोजेक्ट्स के लिए। क्यू सैट जो है पचहत्तर स्टूडेंट ने इसको बनाया था, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का ही है, और ये लॉन्च किया जाएगा आपका दो हज़ार बाईस में, जब सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे होगा तब, ठीक। और यहाँ पे चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने तेरह इंस्टीट्यूट जो है, जैसे कि आईटी कानपुर, आईटी बॉम्बे और इन सब के बाद जो है पहली ऐसी नॉर्थ india में ऐसा इंस्टीट्यूट बन गया जिसने अपनी खुद की सैटेलाइट बनाई है, ठीक। क्यूसैट के लॉन्च से जो है पंजाब ऐसा पहला बॉर्डर स्टेट बन जाएगा india में जिसकी अपनी सैटेलाइट होगी। ये कुछ कुछ facts हैं important for state PC examination basically. So यहाँ पर यूनिवर्सिटी का नैनो सैटेलाइट जो है ये आपका इंपॉर्टेंट स्टेप है कंट्री में, और ये आपको बॉर्डर में कोई घुसपैठ तो नहीं कर रहा है, एग्रीकल्चर कृषि संबंधित, वेदर को फोरकास्ट करना, ठंडी कम होने वाली, बढ़ने वाली, बारिश होने वाली, नहीं होने वाली है, कितनी मात्रा में होने वाली, कितना वो है प्रिडिक्शन करता है। नेचुरल डिजास्टर की फोरकास्टिंग करेगा कि भाई साहब फ्लड आने वाला है, ये सारी चीज़ें, तो ये सब में क्यूसैट मदद करेगा। Kalpana Chawla centre for research in space and technology आपका चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में इसको बनाया गया, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है थोड़ा सा अलग टाइप का टॉपिक है। अभी मैं इसको जब वीडियो बना रहा था तो मुझे पता चला कि गिटहब <laughs> नाम से की एक ऐसा ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जिस पे लोग जाके सॉफ्टवेयर बना लेते हैं आराम से, ठीक है। ठीक, सॉफ्टवेयर आप लोग आराम, जैसे देखो ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म वो होते हैं जो ओपन फॉर ऑल होते हैं, वहाँ पे लोग जाके उसको फ्री में यूज़ कर सकते हैं पूरी दुनिया में कहीं से भी, जैसे कि लाइनेक्स है, ठीक। लाइनेक्स एक तरीके का विंडोज़ जैसे आपका है, आपका जैसे आपका मैक ओएस का जो एप्पल के लैपटॉप में होता है वो होता है ओएस, तो वैसे ही लाइनेक्स भी एक जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है।
और लाइनक्स और गिटहब को बनाने वाला व्यक्ति एक है, ये इंपॉर्टेंट नाम है, ये नाम है लाइनस टोरवाल्ड्स, ठीक है। तो इन्होंने लाइनक्स भी बनाया था, उसी तरीके से एक सॉफ्टवेयर बनाया गिट। और गिटहब में क्या होता है भाई साहब, हमारे आपके जैसे लोग जाकर या फिर जो थोड़ा बहुत ही सॉफ्टवेयर बनाना जा, जानता है वो सॉफ्टवेयर बनाएगा, उसको लोग जो है उसमें कुछ कमियां हैं तो उसको सही भी करेंगे और उसको बेहतर बनाएंगे। जैसे कि विकीपीडिया होता है, विकीपीडिया में जो भी आप इन्फॉर्मेशन देखते हो उसको आप लोग हमारे हम लोग जो है जाके सही कर सकते हैं, फिर उसका पीयर रिव्यू होता है, सब लोग चेक करते हैं, क्रॉस चेक करेंगे, फिर उसको चलते हैं। तो वो जो है हमारे द्वारा ही ड्रिवन है। उसी तरीके से गिटहब है। ये क्यों news में है? ये news में इसलिए है क्योंकि कुछ लोगों ने मिलके एक एप्लीकेशन बनाई, उसका नाम मुझे नहीं याद आ रहा है, कोई कमेंट करके बताएगा। तो उस ऐप पे क्या किया कि उन्होंने कुछ पिक्चर्स लगा दी और मुस्लिम महिलाओं की पिक्चर्स लगा दी और कहा इनकी बोली लगाओ कि इनको आप कितने में खरीदना चाहते हो। तो ये काफ़ी ऑफेंसिव और काफ़ी भद्दा और मतलब बड़ी नीच मानसिकता वाला जो है ये ऐप बनाया गया था। और इस तरीके से अभद्रता किसी भी महिला से और किसी के भी साथ भी बिल्कुल भी ठीक नहीं। सोशल प्लेटफॉर्म पे डाल दिया गया, सब लोग ने देखा काफ़ी, और जो ये महिलाएं थीं उनकी पिक्चर सोशल मीडिया से उठा के उनके प्रोफाइल पिक से और फिर वहाँ पे लगा दी गई और बताओ इनकी बोली लगाओ कितने में आप इनको खरीदना चाहते हो। What ridiculous. So this is what happened. और इसकी अभी मैं जब वीडियो बना रहा था तो पता चला कि एक महिला ही है, बारहवीं क्लास की, अट्ठारह साल की हैं, उन्होंने सोशल मीडिया से ये पिक्चर्स डाउनलोड करके, उत्तराखंड की ये भी इसमें बताया गया, उन्होंने पिक्चर डाउनलोड करके और ये जो है उस वाले जो है सॉफ्टवेयर पर लगाई थी। वेरी वेरी शेमफुल। सो यहाँ पर अभी जो हमारे आईटी मिनिस्टर उन्होंने कहा है कि गिटहब ने जो है वाला यूज़र ब्लॉक भी कर दिया है। साथ ही साथ मंत्रालय ने आदेश दिया है सर्ट इन को, Indian computer emergency response team को, कि भाई वो मॉनिटर करे जो है कि किस ये क्यों हुआ, और एक कमेटी भी बनाई है कि इन्वेस्टिगेट करने के लिए कि इसके बारे में इन्वेस्टिगेट करके, जैसे अभी निकला है ये उत्तराखंड की महिला ही हैं, अट्ठारह साल की हैं, बारहवीं क्लास की, उन्होंने ऐसा किया है। तो पता नहीं फेम के लिए कर क्या लोग क्या क्या करते हैं, या फिर दिमाग ख़राब है या जो भी है। खैर, गिटहब जो है दुनिया का सबसे बड़ा open source developer community platform है। सॉफ्टवेयर वॉफ्टवेयर बना सकते हो आप जाकर, एक दूसरे का सॉफ्टवेयर देख भी सकते हो, कुछ कमियां हैं तो उसको सुधार भी करा सकते हो। ये सारी चीज़ें हैं, आपस में एक दूसरे का कोलैबोरेशन सहयोग रहता है। लाइनस टोरवाल्ड्स, ये नाम ये जो याद रखना, लाइनक्स इन्होंने बनाया था, जो कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लोग अभी भी यूज़ करते हैं, फ्री है बिल्कुल, वैसे ही गिटहब भी है, ठीक, याद रहेगा। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Sudan, general studies paper two, polity and governance संबंधित इंटरनेशनल रिलेशंस में अगर आप इसको जोड़ें तो देखिए सूडान एक जगह है अफ्रीका में, इसकी लोकेशन यहाँ पे देख लेते हैं। ये देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, ठीक। हॉर्न क्या है, ये राइनो के हॉर्न जैसा, सींग जैसा लगता है।
और ये रेड सी से टच होता है और साहेल रीजन से भी ये टच होता है, ठीक। साहेल रीजन क्या है बताइए अफ्रीका में, ठीक। तो इसमें कई सारी कंट्रीज़ हैं, जैसे जो है आपका अल्जीरिया हो गया, ठीक, इजिप्ट हो गया, लीबिया हो गया, देख रहे हो इजिप्ट, ऐसे करके कई सारी कंट्रीज़ हैं। तो उनका शॉर्ट फॉर्म है साहिल। तो ये सूडान जो है रेड सी से भी टच करता है और इरिट्रिया और इथियोपिया से भी टच करता है, जो कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका है। तो यहाँ पर अभी जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं उनको जो है हटा के मिलिट्री वालों ने, पहली बात तो यहाँ पर जो है एक तानाशाह थे सबसे पहले आपके ओमार अल बशीर, काफ़ी सालों से तानाशाही कर रहे थे और फिर इनको हटा दिया गया जो है पॉलिटिकल जो है मिलिट्री और पॉलिटिकल जो पार्टीज है उन्होंने मिलके इनको जो है हटाकर एक समझौते के रूप में दोनों लोग ने मिलके जो है एक प्राइम मिनिस्टर को बैठाया जिनका नाम था अब्दुल्ला हमदोक, ठीक। फिर मिनिस्ट्री ने जो मिलिट्री थी उसने जो है पीछे छः हफ्ते पहले हमने इसको कवर भी किया था अपने Currentaffairs के उसमें कि इनको हटा दिया था अब्दुल्ला हमदोक को, और फिर फिर से लेकिन ये फिर से इनको जो है बना दिया गया था यहाँ का प्राइम मिनिस्टर, और इनसे कहा गया था कि आप पॉलिटिकल पार्टीज़ बाकी लोग से भी मिलकर जो है लोगों का फिर चलाइए पूरे उसको, और 2023 में जब तक चुनाव होगा तब तक आप बने रहिए। लेकिन फिर इन्होंने अभी क्या है अब्दुल्ला हमदोक ने ये कहा है कि बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी हम उनका जो है सपोर्ट नहीं ले पाए, इसलिए मैं स्टेप डाउन करता हूँ प्राइम मिनिस्टरशिप से। तो इससे अब सूडान पे बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ पड़ी हैं क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो गई है। मिलिट्री क्या क्या रोल रहेगा, ऐसा तो नहीं फिर से कोई तानाशाह फिर से उठ खड़ा होगा उमर अल बशीर जैसा। और अब अभी के टाइम पे आप देखो तो इरिट्रिया में जो है से कई लोग जो है रिफ्यूजीज़ इंटर हो रहे हैं, क्योंकि इथियोपिया में भी टिग्रे रीजन जो मैंने ये कवर भी किया था आप लोगों के लिए Currentaffairs में, तो इथियोपिया के टिग्रे रीजन में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, तो उसकी वजह से कई सारे लोग जो है रिफ्यूजीज़ सूडान में आ रहे हैं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। तो God knows what is going to happen. The current situation is कि वहाँ पे अभी कोई भी एक लीडर नहीं है और मिलिट्री के हाथ पे है एक तरीके से पूरी चीज़ें, क्या होना है क्या नहीं ये देखा जाएगा। खैर इसमें जो मैपिंग है वो मैंने आपको बताई, वो ज़रूर आप लोग करिएगा, ठीक है। और अच्छा बताइए आप लोग कमेंट करके कि रेड सी से कौन-कौन सी कंट्रीज टच होती हैं, कुछ तो दिख रही हैं, इसको जो है कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए Indian Institute sorry Institute of Mathematical Sciences, गणितीय गणितीय विज्ञान संस्थान, ठीक, ये चेन्नई में है। 3 जनवरी को इसको 60 साल हो गए और ये एक शोध केंद्र है यानी कि रिसर्च सेंटर है, और ये परमाणु ऊर्जा विभाग का यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी से जो है इसको पैसे मिलते हैं, वित्तीय पोषित किया जाता है।
और ये नेशनल इंस्टीट्यूट है, फंडामेंटल रिसर्च जो है फ्रंटियर डिसिप्लिन करता है मैथमेटिकल और फिजिकल साइंसेस पे। अब आप समझ ही रहे हो एटॉमिक एनर्जी इसको फंड पैसा दे रहा है तो मैथमेटिकल तो लिखा हुआ है, लेकिन इसमें कई सारे रिएक्शन और ये सारे जो भी न्यूक्लियर में होते हैं तो उन सबसे चीज़ें से संबंधित तो काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल पे मैथमेटिक्स का जो है एप्लीकेशन यहाँ पे यूज़ किया जाता है। जो हम लोग इंजीनियरिंग में कई सारी चीज़ें पढ़ते हैं ना, फोरियर ट्रांसफॉर्म और ये सारी चीज़ें, तो उसका एप्लीकेशन जो है यहाँ पर जो है रिसर्च के जरिए देखे जाते हैं। Theoretical computer science, mathematical, theoretical physics, computational biology, इन सब में ये रिसर्च करता है, फंडामेंटल रिसर्च करता है काफ़ी भौतिक मतलब बढ़िया से, ठीक है। अच्छा, ये इंस्टीट्यूट ही एक कब काबरू सुपर कंप्यूटर है उसको भी ऑपरेट करता है। अच्छा बताइए, भारत में सुपर कंप्यूटर कौन सा सबसे ज़्यादा तेज कौन सा सुपर कंप्यूटर इस समय है? क्या प्रत्युष है बताइए? अच्छा, या कोई और नया बना दिया? और दुनिया का कोई बता सकता है दुनिया में कौन सा सबसे तेज कंप्यूटर इस समय है? ठीक, टिल डेट। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है जनरल स्टडीज पेपर टू, इंटरनेशनल रिलेशन। देखिए पैंगोंग सो लेक है एक, ठीक, ये लेक है आपकी जो है, अगर आप इसको ऐसे देखोगे तो ये india के ईस्टर्न पार्ट में लेक है ऐसे, और इसमें कुछ एरिया जो है आपका लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ईस्ट में पड़ता है, ठीक, तो ये चाइना के करीब है, और कुछ एरिया जो है आपका india के पास में है, ठीक है। अभी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कश्मकश चल रही है india और चाइना के बीच में, और उसी बीच में चाइना ने देखिए ये ब्रिज बनाना स्टार्ट कर दिया है अपने हिस्से में, जहाँ पर ये इसके लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ईस्ट में आता तो वहाँ पे ब्रिज बना रहा है, जिससे कि जो ये काफ़ी लंबी चौड़ी ये वाली लेक है, और इससे मान लीजिए यहाँ से ऐसे आना इनको पड़ता है तो उसमें बारह घंटे लगते थे, लेकिन अब जो है यही चीज़ दो तीन घंटे में ही ये लोग पार कर लेंगे इस ब्रिज के जरिए, और ट्रूप्स की मूवमेंट भी तेज़ हो जाएगी। तो अब india को देखना पड़ेगा भाई साहब, हमारे घर में घुस के और इतना ज़्यादा जो है करीब, हालांकि डिस्प्यूट है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, पीछे india ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेटजिक लोकेशन देखो नॉर्थ में तो जो है जो ये पेंगोंग सो लेक है, ठीक, इसका जो नॉर्दर्न एरिया है वहाँ पे तो चाइना का चलिए है बढ़िया है उसके पास, लेकिन अभी जब पीछे देम ये जब देमचौक और इन सब पे वो हो रहा था, स्कर्मिश हो रही थी, तो वहाँ पे india ने साउथ जो इसका बैंक है वहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेटजिक लोकेशन प्राप्त कर ली, हथियार ली, ठीक है ना। तो यहाँ से हम इनके ऊपर नज़र रख सकते हैं, बट स्टिल इस तरीके के ब्रिजेस बनाना काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी बात नहीं है, और india को इसके लिए सिर्फ बातें नहीं बल्कि india को जो है प्रोएक्टिवली कुछ कदम और उठाने चाहिए इनको रोकने के लिए, ठीक। तो यहाँ पे ब्रिज एक बना रही है ईस्टर्न लद्दाख में चाइना, और ये पेंगोंग सो लेक पे बनाया जा रहा है। Pangong Tso lake become very very important for examination point of view, और इसमें जो है जल्दी से ट्रूप का मूवमेंट हो पाएगा। अच्छा, कहाँ से कहाँ तक है? तो अगर आप ये लेक ऐसे है मान लो, ठीक, तो नदर्न बैंक जो है उस वो कुरनाक फोर्ट है, कुरनाक फोर्ट वो है, और सदर्न बैंक जो है यहाँ पे मोल्डो है, ठीक। तो इसके बीच में बनाया जा रहा है, दो सौ किलोमीटर के भी इसके बीच में डिस्टेंस था, अब उसको कम कर देगा, दो तीन घंटे में ही पहुंच जाया करेंगे। ब्रिज इज लोकेटेड, अच्छा ये जो एल ए सी ऐसे आपका लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से 25 किलोमीटर दूर है ये, ठीक है, और चाइना की टेरिटरी में माना जाता है। और ऑपरेशनल प्लान सब india को भी देखने पड़ेंगे कैसे क्या करना है। और ये बूमरैंग शेप की जो है, ऐसे करके शेप की जो है ये आपकी लेक है, पोंगोंग सो लेक पूरी पूरी। ग्लेशियल का पानी इसमें आता है, सर्दियों में ये जम जाती है और इसमें कई सारे माउंटेन स्पर्स बने हुए हैं, स्पर्स ऐसे करके होते हैं, ऐसे लगता है फिंगर्स बने हुए हैं। चोंगपो चेनमो रेंज का जो है ये इस पे आता है, इसको फिंगर बोला जाता है, ठीक। और यहाँ पे हमारी पहले लड़ाई भी हुई थी अभी पीछे मई 2020 में, तो india ने थोड़ा लोकेशन यहाँ पर सदर्न वाले में अच्छी पा ली थी, ठीक। और india ने जो है अगस्त एंड में ऑक्यूपाई कर लिया था सेवरल पीक्स जो है आपका साउथ बैंक पे, ठीक। और सिंस 1962 से अभी तक हमारे पास नहीं थे, अभी हमने हथियारे थे जब ये लड़ाई वड़ाई हुई थी पीछे, ठीक है। और मोल्डो पे भी हमारी अच्छी जो है अब वहाँ से देख रेख करने की जब पोजीशन मिल गई है। पीएलए इसको जो है फिंगर फोर फिंगर बोलता है, ठीक। तो ये जो है हमारा यहाँ पे ये था। तो चलिए एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। क्विक रिवीजन, समरी रिवीजन पाँच जनवरी का। देखिए LIGNITE MINING राजस्थान में बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में की गई है। लिग्नाइट कोल का सबसे जो है खराब कोयला होता है। कोयले के तीन टाइप होते हैं, सबसे अच्छा होता है एंथ्रासाइट, दूसरा होता है बिटुमिनस और तीसरा होता है लिग्नाइट जो कि पीट बॉक्स से बनता है। आ, दो जो है नए प्लांट ढूंढे गए हैं वेस्टर्न घाट, और वो भी केरला से, आ, नाम है FIMBRISTYLIS SUNILII और NEANOTIS PRABHUII, ठीक। SINGLE BOARD COMPUTERS जो है आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में वहाँ पे भेजा गया, नासा के द्वारा भेजा गया, लेकिन ये जो है आपका फैल्कन स्पेस एक्स जो एलॉन मस्क की कंपनी है, फैल्कन नाइन कंप्यूटर सॉरी इस, इस रॉकेट से भेजा गया ड्रैगन एक्स स्पेसक्राफ्ट में, ठीक। और NUCLEAR WEAPONS के लिए जॉइंट स्टेटमेंट आया है यूएसए, यूके, फ्रांस, रशिया और चाइना की तरफ से कि वो ये कहते हैं कि हम हम नहीं चाहते हैं दुनिया में जो है प्रसार जो है NUCLEAR WEAPONS का हो। और चूंकि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी जो है 1970 वाली, उसकी समीक्षा अभी चार जनवरी को होनी थी, कोविड की वजह से पोस्टपोन हो गई इस साल के अंत में, तो उसकी समीक्षा से पहले स्टेटमेंट लाया, अच्छी बात है। और SMALL- वैल्यू डिजिटल पेमेंट जो है इन ऑफलाइन मोड, ये एक पेमेंट होंगे जिसमें डिजिटल पेमेंट होंगे, इसमें इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होगी और इसके थ्रू जो है दो सौ रुपये मैक्सिमम एक बार में पेमेंट हो सकेगा और दो हज़ार रुपये का टो, टोटल पेमेंट हो पड़ेगा, मतलब कर सकते हो आप दो दो सौ के मतलब आप जो है मैक्सिमम करो तो दस कर सकते हो। उसके बाद आपको दो सौ दो हज़ार रुपये फिर से डालने होंगे तभी आप दोबारा कर पाओगे पेमेंट। तो अच्छी बात है, ऑफलाइन मोड में है, इंटरनेट नहीं है फिर भी आप पेमेंट कर पा रहे हो। ग्रा, ग्रामीण और अर्ध शहरी जगहों पे ये इसको यूज़ किया जाएगा। Kalpana Chawla centre for research in space and technology, ये आपका चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में बनाया गया। वहीं पे क्यू सैट करके जो है एक सैटेलाइट भी, नैनो सैटेलाइट बनाई गई चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के छात्रों के द्वारा।
क्यू सेट क्या Chandigarh university satellite, nano nano satellite है, तो वो भी बॉर्डर क्षेत्रों में घुसपैठ, वेदर फोरकास्टिंग सबको के लिए भी जो ग्राउंड कंट्रोल सिस्टम है वो भी आपका इसी सेंटर पे, इसी यूनिवर्सिटी में बनाया गया है। गिटहब एक जो है ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जहाँ पर कोई भी आके जो है सॉफ्टवेयर बना सकता है और उसको एक दूसरे से रिव्यू भी कर सकता है, हेल्प भी कर सकता है। तो यहाँ पर अभी एक एप्लीकेशन, उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, वहाँ पे मुस्लिम महिलाओं की जो है फ़ोटो खींच के लगा दी गई थी, बोला था कि रेट लगाओ इनका, बहुत ही शर्मनाक हरकत करी गई है। खैर इसको जो है हटा दिया गया। मेन चीज़ है कि लाइनक्स और गिटहब को बनाने वाला व्यक्ति एक है। लाइनक्स जो होता है वो विंडोज़ और जो आपका मैक ओएस होता है, जो जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम है, वैसे लाइनक्स भी ये बिल्कुल फ्री है। लाइनस ट्रेवोल्ड करके एक नाम है बंदे का, उसने इन दोनों को ही बनाया, ये ध्यान रखिएगा। सूडान के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनको हटा दिया गया था, मिलिट्री ने हटा दिया गया, हटा दिया था इनको। फिर जो है ये मिलिट्री से बातचीत करने के बाद फिर से प्राइम मिनिस्टर बन गए थे। फिर इन्होंने कहा कि अब मैं पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं ले पा रहा हूँ तो मैं स्टेप डाउन कर रहा हूँ। सूडान में जो है इसकी वजह से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो गई, अस्थिरता आ गई है, और इरिट्रिया और बाकी जगहों से जो है काफ़ी ज़्यादा शरणार्थी भी सूडान में घुस रहे हैं, और ये हॉर्न अफ्रीका, रेड सी सबसे पास में। तो देखिए पहले एक तानाशाह को हटाया था, फिर एक पॉलिटिकल पार्टी आई लोगों के प्रतिनिधित्व जो करने के लिए मिलिट्री के साथ समझौता था, फिर मिलिट्री ने उनको हटा दिया। हमदोक नाम के एक प्राइम मिनिस्टर हैं, फिर उनको रीइंस्टेट कर दिया। उन्होंने कहा कि 2023 तक जो है चुनाव हम कराएंगे, तब तक बने रहेंगे। फिर उनको उन्होंने कहा पॉलिटिकल सपोर्ट हम नहीं बना पा रहे हैं, तो उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, राजनीतिक अस्थिरता पूरी तरीके से सूडान पे भा, मतलब भारी पड़ रही है इस समय। Institute of medical mathematical sciences ये चेन्नई में है। आ, आपका डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक जो एनर्जी है वो इसको वित्त पोषित करता है, और इसमें जो गणित से संबंधित जो एप्लीकेशन बेस्ड रिसर्च होती है वो यहाँ पे होती है, ठीक कराई जाती है। पेंगोंग सो लेक जो है बूमरैंग के शेप में एक लेक है। यहाँ पे चाइना ब्रिज बना रहा है एलएसी के 25 किलोमीटर अंदर अपनी साइड में, और ब्रिज जो है ये आपका कार्नोक फोर्ट और माल्डो के बीच में है ये, और जो कि एक अच्छी बात नहीं है, प्रोवोकेशन है फिर से चाइना की तरफ से, और इस पर भारत जरूर जवाब देगा। तो इसी के साथ में आज का सेशन हम लोग खत्म होता है। अगर आप लोग को पसंद आता है हमारा ये currentaffairs जो कि पूरी तरीके से जो है होलिस्टिक है prelims और मेंस एग्जामिनेशन के लिए, इसको पढ़ लिया तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। CollectiveStudyForSuccess currentaffairs के लिए एकमात्र आप लोग के लिए सोल्यूशन है। अगर आप लोग पसंद आता है तो लाइक का बटन तोड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ये आपका अपना चैनल है। कमेंट्स, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करवा के, ठीक। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोग से आप लोग से लेते हैं अलविदा। जय जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।